फाइव का यहाँ पे खोलेंगे स्क्रीन तो आपको सामने एक माइकल दिखेगा गन लेके और यहाँ पे स्टोरी मोड ऑन करने का या ऑनलाइन का कुछ ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बगल में एक सेटिंग का ऑप्शन आ रहा होगा, वहाँ जाके आपको क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग में क्लिक कर लोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे एक कंट्रोल, सामने आपको एक ठन पी एस फोर की तरह एक कंट्रोलर भी दिखने दिखेगा। तो आपको यहाँ बहुत सारे सेटिंग दिखेंगे, ऑडियो, कैमरा, डिस्प्ले, ग्राफिक्स। तो हमें क्या है, मेन चीज़ क्या है, दिक्कत होता है ग्राफिक्स और डिस्प्ले सेटिंग्स में थोड़ा दिक्कत होता है, जिसके कारण गेम अटकता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ग्राफिक्स सेटिंग को ठीक करेंगे। तो पहले आपको यहाँ पे ग्राफिक का ऑप्शन आ रहा होगा, हाँ, तो आपको इस ग्राफिक का ऑप्शन में क्लिक कर लेना है और आपको ऊपर दिखेगा अपना वीडियो मेमोरी। तो मेरे पास यहाँ फोर जी बी का है वीडियो मेमोरी, तो यहाँ पे approx three nine three eight M B दिखा रहा होगा, ठीक है। तो मेरे पास फोर जी बी का वीडियो मेमोरी है यहाँ पे। और मैंने भी यहाँ पे एक बजट लैपटॉप ले लिया है, I three कितना है जेन है, हाँ इलेवेंथ जेन का है यहाँ पे मेरे पास लैपटॉप। और ये दोनों सेटिंग पीसी और लैपटॉप के लिए सेम ही है, तो आप देख सकते हैं इसे आराम से। तो आपको एक एक करके सेटिंग बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट दिख रहा होगा इग्नोर सजेस्ट लिमिट, तो इसको ऑफ ही रहने देना है। फिर नीचे डायरेक्ट एक्स का वर्जन दिख रहा होगा, तो मेरे पास लेटेस्ट है डायरेक्ट एक्स इलेवन है, तो उसको भी एज it is रहने दो। स्क्रीन टाइम, हाँ ये मेन चीज़ है। अगर आपका जी टी ए फाइव का गेम प्ले एकदम मतलब बहुत लो सेटिंग में भी मतलब आपका अटकता है, बहुत ही कम उसमें वो है, क्या बोलते हैं, आपका कॉन्फ़िगरेशन है पीसी का, बहुत कम रैम है, बहुत कम S S D, S S D में लोड नहीं हुआ है, एच डी में लोड हुआ है, तो आपको ना विंडोज़ में खेलना चाहिए। नहीं खेलना है विंडोज़ में, आपका अगर थोड़ा सा अच्छा है आपके में, तो आप इसका क्वालिटी मतलब इस फुल स्क्रीन में ले सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे एरो का बटन आ रहा होगा राइट लेफ्ट वाला, तो उसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ फुल स्क्रीन कर दे रहा हूँ, विंडोज़ में करने से ज़्यादा अच्छा चलेगा। और यहाँ रिजोल्यूशन में देख सकते हैं, रिजोल्यूशन आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, आपका मैक्स कितना है, पर जितना ज़्यादा आप रिजोल्यूशन बढ़ाओगे उतना ज़्यादा आपका गेम प्ले में ना मतलब क्वालिटी मतलब घट जाएगा। देखो मैं आपको दिखाता हूँ, वीडियो मेमोरी देखो इस हिसाब से एडजस्ट हो रहा है, उसी हिसाब से एडजस्ट होगा। तो मैं यहाँ मेरे में ये जो लैपटॉप है उसमें मेरे को nineteen twenty into one eighty का मिलता है, वन जीरो एटी का मिलता है यहाँ पे, तो मैं इसी रेजोल्यूशन को सेट कर दे रहा हूँ। तो अगर आपको कंट्रोल करना है तो आप मैक्स टू मैक्स इसमें चला सकते हैं, one three six six into seven six eight, ये बेस्ट है। एस्पेक्ट रेशियो आप ऑटो में ही रखो, एस्पेक्ट रेशियो। तो जैसे यहाँ थ्री इस टू टू है, सिक्सटीन इस टू नाइन आएगा, तो सिक्सटीन इस टू नाइन में ही गेम प्ले खेलने में ज़्यादा अच्छा लगता है, पर आप इसको ऑटो ही रखो, ज़्यादा बेस्ट रहेगा। जैसे आप वन एटी पी के ऊपर आपका जैसे जो पीसी रहता है उसमें और लैपटॉप होते हैं, जैसे अगर आपका बैटरी कम है, बैटरी वाला लैपटॉप है और आप चार्जिंग में नहीं लगाए हो, तो उसको कैसे मतलब बैटरी बचा के खेलना है या तो आपको कैसा स्मूथनेस चाहिए, तो आप इसमें रिफ्रेश रेट्स का हर्ट्ज सेट कर सकते हो। मेरे में यहाँ पे वन ट्वेंटी हर्ट्ज तक का है, तो मैं इसको सिक्सटी हर्ट्ज ही रखूँगा, ज़्यादा हाई एंड नहीं करूँगा। आउटपुट मॉनिटर कोई ज़रूरत नहीं है, जैसा है वैसे ही रहने दो।
एफ एक्स ए ए आपको इसमें जो मैं बता रहा हूँ वैसे ही करते जाना, आप सेट हो जाएगा। एफ एक्स ए ए को आपको ऑफ कर देना है। एक्स टू है उसको भी आपको ऑफ कर देना है। जैसे देखो मैं यहाँ पे इसको कर रहा हूँ तो वीडियो मेमोरी कैसे चेंज हो रहा है, इसलिए इसको ऑफ कर दो, ठीक है। इसको हाफ ही रहने देना है वी स्निक को, और game pause on focus loss, हाँ तो इसको ऑन ही रहने दो, ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। तो नीचे चलते हैं हम लोग, पॉपुलेशन डेंसिटी और क्या आते हैं पॉपुलेशन वेराइटी और डिस्टेंस स्केलिंग में, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं तीनों ग्राफ बहुत हाई है, आपको ज़्यादा इसको हाई नहीं रखना है। आप पॉपुलेशन डेंसिटी को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, या तो आप इतना रखिए या तो बिल्कुल मत रखिए, वो ऑटोमेटिक नॉर्मल हो जाएगा, वरना आपको ट्रैफिक दिखने लगेगा, बहुत सारे लोग आ जाएंगे, हर एक प्लेयर को कंट्रोल करने में पीसी को बहुत मेहनत लग जाएगा। तो पॉपुलेशन, पॉपुलेशन वेराइटी को ना आप इतना में एडजस्ट कर दिया, देख लीजिए, हाँ बस इतना मैक्स है, काफ़ी है। डिस्टेंस के लिए बिल्कुल जीरो कर दो, कोई ज़रूरत नहीं है इसको रखने का। और Texture Quality वेरी हाई नहीं, नॉर्मल रखेंगे, ठीक है। या तो आपको जो एक चीज़ चाहिए तो आप हाई रख सकते हैं, पर एकदम वेरी हाई में नहीं जाएंगे, नॉर्मल रख देना है। इसको भी नॉर्मल कर दो, शेडर क्वालिटी को, Shadow Quality को भी नॉर्मल कर दो, रिफ्लेक्शन क्वालिटी उसको भी नॉर्मल कर दो, अल्ट्रा नहीं, नॉर्मल, ठीक है। तो अब, अब रिएक्स क्या है, रिफ्लेक्शन एम एस ए, तो रिफ्लेक्शन एम एस ए को भी क्या कर दो, नॉर्मल कर दो, नॉर्मल नहीं मतलब ऑफ कर दो, ठीक है। अब हमको जाना पड़ेगा यहाँ पे Texture Quality में, वाटर क्वालिटी उसको भी नॉर्मल कर दो, particle quality normal, normal, soft shadow उसको एज इट इज़ ही रहने दो, या तो उसको सॉफ्टेस्ट रख दो, ठीक है। Post office F X normal, इसको भी नॉर्मल मतलब ऑफ कर दो। एम्बिसिएट ठीक है, ठीक है। एम्बिसिएट एंट्रोपिक को आप ऑफ ही रहने दो, इसको भी ऑफ कर दो, इसको भी ऑफ कर दो, बस। बाकी सब रिस्टोर मत करना, बस। यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास फोर जी बी का वीडियो मेमोरी है, पर अब यहाँ पे वन जी बी ही यहाँ पे यूटिलाइज हो रहा है, मतलब मैंने बहुत अच्छा कर डाला है गेम को। और आपको इसको पूरा अप्लाई करना है, ठीक है। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे एक बटन आएगा स्पेस का, जैसे आप स्पेस दबाओगे तो ये जितना भी सेटिंग हमने किया है वो सब सेट हो जाएगा, उसके बाद रन होगा, ठीक है। हाँ तो अब देख लेते हैं यहाँ पे डिस्प्ले सेटिंग्स को भी मैं एक बार दिखा देता हूँ, फिर उसके बाद आपको गेम प्ले दिखाऊंगा। जैसे यहाँ अलर्ट करके आ रहा है तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ। You have made changes but did not apply them, would you like to apply them now, please select no, will restore this menu to the last applied setting. तो इसको क्या करना है, हमको एंटर दबाना है, ठीक है। एंटर कर दो, रीस्टार्ट नाउ, तो इसको नो कर दे रहा हूँ मैं, वरना दिक्कत हो जाएगा मुझे, ठीक है। तो मैंने इसको सेट कर दिया है।
और मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले सेटिंग आप जैसे यहाँ पे दिख रहा है आप वैसे कर सकते हैं अपने हिसाब से, ब्राइटनेस वाइटनेस, इससे कोई उसको ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है, ठीक है। तो उसको वैसे ही रहने देना है, इसी से आपका गेम प्ले सुधर जाएगा। मैं आपको इसका गेम प्ले करके दिखाता हूँ GTA 5 के अंदर तो कैसे हमारा चेंजेस हुआ है। तो यहाँ देख लेते हैं एक बार, हो गया है ना पूरा अच्छे से चेंजेस। हम्म, मैंने रीस्टार्ट नहीं किया है, मैं यहाँ पे रीस्टार्ट करके आता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ इसमें कैसे गेम प्ले हो रहा है। तो आपको ये सेटिंग कैसे लगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बेल नोटिफिकेशन दबा देना। तो चलते हैं, मैं आपको इसमें बिफोर एंड आफ्टर का सीन भी दिखा दूंगा, ठीक है। Thanks for watching.